दे सलामी इस तिरंगे को जिससे तेरी शान है, सर हमेशा ऊंचा रखना इसका जब तक दिल में जान है। जितने भी मेरे भाई बहन success key98 पर सुबह साढ़े चार बजे वाला वीडियो देख रहे हैं, सभी कोई को हैप्पी रिपब्लिक डे। और क्लास स्टार्ट करूंगा इसी के साथ बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा देना ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और आज आप सभी को एक स्ट्रैटेजी वीडियो मिलेगा, आप सभी जो भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं दिन में 10 बजे। अगर आज से आप तैयारी स्टार्ट करना स्टार्ट करते हैं Ntpc का, तो क्या आप एग्जाम निकाल सकते हैं? तो बिल्कुल। करना क्या है पूरा ए टू जेड तक मैं बताऊंगा आपको सुबह 10 बजे वाले वीडियो में। उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी के पास चल जाए, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा देना। और उस वीडियो का जो लिंक है वो टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया जाएगा, तो टेलीग्राम से आप सभी जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 26 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का पहला प्रश्न है, भारत और नेपाल के बीच एकीकृत चेक पोस्ट का उद्घाटन जो है वो कहां पर किया गया है? और इसका उद्घाटन जो है वो किया गया है आपका विराटनगर में, जो आपका नेपाल में पड़ता है, ठीक है। और नेपाल के सीएम को पीएम कौन है? तो केपी शर्मा ओली। वहां का राजधानी आपका काठमांडू है और वहां का मुद्रा है आपका नेपाली रूपी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, the winning sixer leadership lesson to master, जो ये किताब है, यह एक पुस्तक है, यह किस प्रकाशन के द्वारा जो है वो प्रकाशित किया गया है, यह आपको बताना है। The winning sixer leadership lesson to master, और इस किताब को जो है वो रूपा पब्लिकेशन के द्वारा जो है वो प्रकाशित किया गया है। और इस किताब को लिखा कौन है? तो याद रखिएगा इंडिया के बोल सकते हो बहुत अच्छे बैट्समैन थे जो ओपनर थे, जिनका नाम था आपका वेंकट रमन। इन्होंने ये किताब जो है वो लॉन्च किया था। आप फोटो में भी देख पा रहे होंगे वेंकट रमन को, ठीक है, जो ये इंडियन टीम के बैट्समैन थे, ओपनर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, बांग्लादेश की पीएम जो शेख हसीना है वो किस शहर में ई पासपोर्ट वितरण सेवा शुरू करेगी?
और ये शुरू किया जाएगा आपका कहां पर, तो बांग्लादेश की राजधानी जो ढाका है वहां पर। और बांग्लादेश का मुद्रा क्या है, तो वो है आपका टाका। और सीएम पीएम वहां का पता ही है आपको कौन है, तो शेख हसीना। और बांग्लादेश के राष्ट्रपति कौन है, तो अब्दुल हमीद। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार द्वारा एमएसएमई यानी micro small and medium medium enterprise सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम योजना के तहत जो है 13 जनवरी तक कितने लोन को जो है वो पास किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा micro small and medium enterprise के लिए, और वो अमाउंट है आपका सत्तर हजार करोड़ रुपए। ठीक है, अगला प्रश्न, और हाँ आज का आपका पहला प्रश्न ये है कि micro small and medium enterprise ये मंत्रालय किसके पास है, ये आपको कमेंट कर कर बताना है कमेंट बॉक्स में। ठीक है, मंत्री आपको बताना है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2018 और 19 के लिए सब्जी उत्पादन में कौन सा राज्य जो है वो शीर्ष यानी टॉप पर है, आपको बताना है। Which state has emerged as the top in vegetable production for 2018 and 19? तो उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़कर पश्चिम बंगाल जो है वो सब्जी उत्पादन में जो है वो टॉप पर हो गया है, याद रखना। और पश्चिम बंगाल की सीएम कौन है, तो वो है आपका ममता बनर्जी। कैपिटल है कोलकाता और राज्यपाल है वहां के जगदीप धनखड़। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, किस संगठन ने रेलवे के लिए वास्तविक समय ट्रेन सूचना प्रणाली चालू की है? और ये स्टार्ट किया गया, टाइम पर आपको इंफॉर्मेशन दिया जाएगा हर एक ट्रेन का। और ये चालू किया है सेवा किसने, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ऑल स्टॉक डील में लगभग 2500 करोड़ रुपए में भारत में उबर इट्स का अधिग्रहण किसने किया है? अब इस क्वेश्चन को एक बार आप अच्छे से समझ लेना। उबर इट्स क्या है भैया? जैसे आपका जोमेटो है, स्विगी है, आपने देखा होगा यहां से आप खाना ऑनलाइन बुकिंग करते हैं तो आपके घर तक खाना आ जाता है जोमेटो और स्विगी के द्वारा। उसी तरह जो उबर इट्स है वो भी सेम जोमेटो और स्विगी के तरह है, लेकिन भारत में उबर इट्स का अधिग्रहण कर लिया गया है जोमेटो के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। और कितने रुपए में? तो 2500 करोड़ रुपए में जो है उबर इट्स का जो है वो अधिग्रहण किया गया है जोमेटो कंपनी के द्वारा। ठीक है, इसका मतलब जोमेटो अपना बिजनेस जो है और तेजी से फैला रही है पूरे भारत में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण का विस्तार करने के लिए 126वें संवैधानिक संशोधन की पुष्टि करने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया है? और वो राज्य है आपका हरियाणा, ऑप्शन नंबर आपका डी। और हरियाणा के सीएम है आपके मनोहर लाल खट्टर और वहां के राज्यपाल है सत्यदेव नारायण आर्या और कैपिटल है वहां का चंडीगढ़। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, Nehru memorial museum and library के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as a chairman of Nehru Memorial Museum and Library? और इसके अध्यक्ष के रूप में यानी चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो निपेंद्र मिश्रा, ऑप्शन नंबर आपका बी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किसे भारत के उप सेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? आपको बताना है। Who has been appointed as a India Vice Chief of Army Staff? और उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका lieutenant general S K Saini. Option number आपका जो डी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है इस प्रश्न का। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सैन्य मामलों के विभाग में संयुक्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यानी who has been appointed as a joint secretary in the military affair department? सैन्य मामलों के विभाग में संयुक्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और उनका नाम है राजीव सिंह ठाकुर, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, गृह मंत्रालय के तहत अंतरराज्य परिषद सचिवालय के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और आप सभी को पता है भारत के, भारत का जो गृह मंत्री है वो कौन है? वो है आपके अमित शाह। तो गृह मंत्रालय के तहत अंतरराज्य परिषद सचिवालय के सलाहकार के रूप में जो नियुक्त किया गया है उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका अशोक कुमार परमार, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, बैंक ऑफ बड़ौदा के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, ये आपको बताना है। बैंक ऑफ बड़ौदा के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, यानी किसे अपॉइंटेड किया गया है, और उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है option number D Sanjeev Chadha. ठीक है, और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट्स कर कर यह बताना है, बैंक ऑफ बड़ौदा का जो मुख्यालय, जो हेडक्वार्टर है, वो कहां पर है, और इस बैंक का, जैसे आप सभी को पता है, हर एक बैंक का अलग-अलग क्या होता है, टैगलाइन होता है। तो बैंक ऑफ बड़ौदा का टैगलाइन क्या है, ये आप सभी को कमेंट कर कर बताना है, यानी बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर और टैगलाइन। और बैंक ऑफ बड़ौदा का सीईओ किसे नियुक्त किया गया है, तो संजीव चड्ढा को। ठीक है, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 26 जनवरी का। इसका पूरा PDF आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इस क्लास का पूरा का पूरा PDF मिल जाएगा। और सोमवार की क्लास का टाइमिंग आप सभी को पता है, और रात को जो अगले हफ्ते का शेड्यूल है, यानी कल से जो आपका शेड्यूल स्टार्ट होगा हर एक क्लास का, उसका भी वीडियो आपको आज शाम को 6 बजे मिल जाएगा। लेकिन उसके पहले 10 बजे आपको स्ट्रैटेजी वीडियो मिलेगा। ठीक है, तो उसका इंतजार आप सभी करिएगा। और क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक करिएगा। बाकी जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो, हैव अ ग्रेट संडे। और एक बात और बोलूंगा आप सभी को, जो भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं, भारत माता की जय, जय। अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का भी ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।